नमस्ते दोस्तों, मैं मोरे वर्षा आपके अपने YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, हम राजस्थानी हिंदी की उपबोलियाँ जिसका अध्ययन कर रहे हैं, उसमें से तीन बोलियों का अध्ययन हमने किया है, मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती। आज हम मालवी का परिचय देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राजस्थानी हिंदी है या राजस्थानी उपभाषा जो हिंदी की है, उसकी चार बोलियां इस मालवी बोली को देखने के बाद हमारी समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो मालवी का दूसरा एक नाम दक्षिणी राजस्थानी भी है। मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को कहा था कि राजस्थानी हिंदी की दिशाओं के आधार पर चार बोलियां निर्मित है और उसमें मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती, मालवी, उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी, ठीक है। अब यहाँ पर हम मालवी यानी दक्षिणी राजस्थानी का परिचय देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसका अर्थ राजस्थान के दक्षिण भाग से संबंधित रहने के कारण इसे दक्षिणी हिंदी कहा जाता है। इसका मुख्य क्षेत्र मालवा होने के कारण इसे मालवी नाम से भी जानते हैं। मालवी मालवा प्रदेश अर्थात उज्जैन के निकटवर्ती क्षेत्र में ये प्रमुखता बोली जाने वाली जो बोली है। इस क्षेत्र की बोली को पहले आवंती कहा जाता था। मालवी के अन्य नामों में अहरी भी एक नाम है, अर्थात मालवी के और एक दो नाम हैं, दक्षिणी राजस्थानी के अलावा आवंती और अहिरी। अर्थात इस बोली के दो और नाम हैं, आपको याद रखने हैं, आवंती और अहिरी। मालवी की उपबोलियाँ डांगी, सोंडवाड़ी, रांगड़ी, धोलेवाड़ी, मोयारी, पाटनी, करियाई, उमटवाड़ी, मंदसौरी, रतलामी और डंगेसरी, ठीक है। इस तरह मालवी की कुछ उपबोलियां हैं जिनके बारे में आपको जानना बहुत आवश्यक है और यह भी आपको याद रखना होगा। उद्भव और विकास, इस बोली का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। क्षेत्र इंदौर, उज्जैन, देवास, भोजावाड़, झाबुआ, सीतामऊ, रतलाम, भोपाल, होशंगाबाद तथा उसके आसपास का जो क्षेत्र है उसमें ये प्रमुखता बोली जाती है मालवी, ठीक है। बोलने वालों की संख्या में लगभग 43 लाख के ऊपर इसकी संख्या बताई जाती है। इस बोली का जो साहित्य है, इस बोली में कुछ साहित्य तथा पर्याप्त मात्रा में लोक साहित्य मिलता है। साहित्य में चंद्र सखी नाम की जो प्रसिद्ध कवयित्री इस मालवी बोली की है, ठीक है। इसके बाद इस बोली की जो प्रमुखता विशेषता है मालवी बोली की, कुछ इस बोली में भी ध्वनि परिवर्तन दिखाई देते हैं जिस तरह अन्य बोलियों में दिखाई देते हैं। यहाँ पर पहला वाला अय है, इसके लिए ए, चैन चैन, ओ के लिए ओ, सो सो, पैसा पैसा, ह य मोहन मोयन, ये के लिए ज, युद्ध जुद्ध, न के लिए बड़ा न, कहानी, कैनी, म के लिए ड, हम जैसे मेंढक कहते हैं तो डेंडक। मध्य और अंत में जोड़ने वाला जो ड होता है, ड का उच्चारण यहाँ पर न होता है। मालवी में ह के स्थान पर ये या वह ध्वनि मिलती है या उसका लोप हो जाता है, जैसे मोहन के लिए मोयन, लुहार के लिए लुआर, महीना के लिए महीना आदि। मालवी में संज्ञा के निम्न रूप मिलते हैं, जैसा घोड़ा, घोड़ियो, घोड़ैन, घोड़िया, इस तरह, ठीक है। इसके बाद मालवी बोली में प्रयुक्त कुछ सर्वनाम भी है, जैसे म्यू, हु, मैं, अय्या, त्यों, थे, था, थ, था, ओ, वा, उनी, जानी, कुन, कनी, काई आदि। मालवी के कुछ विशेषण भी विशिष्ट हैं, जैसे प्राय जैसे हिंदी के समान ही है, कुछ भिन्न है। जैसे हम इकहत्तर कहते हैं तो इकोत्तर, बहत्तर कहते हैं तो बहत्तर, तिहत्तर के लिए तिहत्तर कहते हैं हम, चौहत्तर, चौहत्तर आदि, ठीक है। इस मालवी बोली की कुछ क्रियाएं भी निम्नलिखित है, जैसे चढ़, चढ़ा, चढ़ो, चढ़ेगा, चढ़ेगा, इस तरह आदि, ठीक है। इस बोली के कुछ सहायक क्रिया भी इस तरह है, जैसे हूँ, हाँ, हे, हो, है आदि। मालवी बोली के कुछ क्रिया विशेषण भी अलग हैं, जैसे या, अठे, उठे, आई, वई, तोड़ी, बायर आदि, ठीक है। तो इस तरह ये मालवी बोली की कुछ विशेषताएं हैं, जिसके आधार पर हम इस बोली को अन्य बोलियों से विभक्त या विभाजित कर सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ी बहुत राजस्थानी हिंदी की जो चार उपबोलियां हैं, उन चार उपबोलियों में थोड़ी बहुत समानता है, थोड़ी बहुत भिन्नता भी हमें दिखाई देती है, वह है विशेषता के कारण। कुछ बातें जैसे क्रिया विशेषण हो या ध्वनि परिवर्तन हो या विशेषण परिवर्तन हो, उसमें थोड़ी सी हमें भिन्नता दिखाई देती है। लगभग एक जैसी बोलियां हैं, लेकिन अंतराल, जैसे मैंने कहा था कि जैसे जैसे अंतराल बढ़ता है, जिस प्रदेश में हम चले जाते हैं, भागों के आधार पर, क्षेत्रों के आधार पर बोली में परिवर्तन हमें दिखाई देता है, ठीक है। उसी तरह राजस्थानी हिंदी की जो ये चार उपबोलियां हैं, उसमें भी हमें परिवर्तन दिखाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पर राजस्थानी हिंदी, जो हिंदी की एक उपभाषा है, वह समाप्त हो जाती है। अगले वीडियो में हम पहाड़ी हिंदी और हमारी दूसरी एक उपभाषा हिंदी की रही है, वह है बिहारी हिंदी। तो पहाड़ी बोली और बिहारी हिंदी की भी बोलियों पर हम अध्ययन करेंगे आने वाले वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पर हम रुकते हैं, जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।